इस वीडियो में हम लोग pipe earthing के बारे में समझेंगे, किस तरह से pipe earthing के हेल्प से लीकेज करंट को ग्राउंड करते हैं। वीडियो काफ़ी इन्फॉर्मेटिव होने वाला है, so watch the video completely. Electrical system में earthing का वेरी इंपॉर्टेंट रोल होता है for safety purpose of electrical equipments. Earthing leakage current को ग्राउंड में बाईपास करता है एंड electrical शॉक से प्रोटेक्ट करता है। Generally, electrical earthing is the arrangement to connect metallic body of the electrical equipment to earth. Let's see the construction detail. Concrete का एक चैम्बर रहता है जो कि कास्ट आयरन से कवर किया हुआ रहता है एंड इसका लेंथ 40 सेंटीमीटर होता है। 25 सेंटीमीटर एंड 15 सेंटीमीटर का चैम्बर होता है। चैम्बर के अंदर फनल लगा हुआ रहता है जिसके थ्रू वाटर को इनर चैम्बर के अंदर एंटर करते हैं। फनल के साथ जीआई पाइप अटैच रहता है जो कि galvanized iron का बना हुआ रहता है। पाइप का डायमीटर 20 mm होता है एंड पाइप का जो लेंथ है वो अबाउट 3 टू 4 मीटर होता है और इससे ज़्यादा भी हो सकता है। यहाँ पर इनर चैम्बर है जिसमें अबाउट 5 लेयर बना हुआ रहता है। इनर पोर्शन का जो विड्थ है अबाउट 30 सेंटीमीटर होता है। ईच लेयर 15 सेंटीमीटर का होता है एंड फर्स्ट लेयर में चारकोल फील्ड रहता है, सेकेंड लेयर में साल्ट फील्ड रहता है। मतलब चारकोल एंड साल्ट का अल्टरनेट लेयर रहता है। यहाँ पर मेन इलेक्ट्रोड है जिसके साथ जीआई पाइप कनेक्ट है। मेन इलेक्ट्रोड में स्मॉल होल्स बना हुआ रहता है जिसका डायमीटर 12 mm होता है। जब फनल में वाटर को फिल्ड करते हैं तो इन होल्स के थ्रू जो वाटर है वो चारकोल एंड साल्ट में डिजोल्व होता है। Electrical earthing में साल्ट एंड चारकोल का मेन पर्पस होता है कंडक्टिविटी को इंक्रीज करना एंड रेजिस्टेंस को डिक्रीज करना। चारकोल मॉइस्चर को मेंटेन रखता है and salt soaks the alkali of the ground. So with the help of salt and charcoal we increase the overall conductivity of the earthing system. जब कंडक्टिविटी इंक्रीज होता है तो लीकेज करंट ग्राउंड में इजीली फ्लो करती है। यहाँ पर एक अनदर जीआई पाइप कनेक्ट रहता है जिसके थ्रू अर्थ वायर को मेन इलेक्ट्रोड से कनेक्ट करते हैं।
एंड इस अर्थ वायर को पर्टिकुलर machine और सर्किट से कनेक्ट करते हैं। जब सर्किट में किसी टाइप का फॉल्ट ऑकर होता है तो जो हाई करंट फ्लो करती है वो इलेक्ट्रोड के थ्रू ग्राउंड हो जाती है। इस पाइप इलेक्ट्रोड के रेजिस्टेंस को इस इक्वेशन के हेल्प से ऑब्टेन कर सकते हैं। R is equal to hundred rho by two pi L log four L by D. Rho is the resistivity of the soil. अब जो मिट्टी रहेगा उसका रेजिस्टिविटी को हम लोग रो से डिनोट करेंगे। L is the length of electrode and D is the diameter of the main electrode. Now हम लोग इस pipe earthing system का एक टेबल बनाएंगे जहाँ पे सारे एस्टीमेट को रिप्रेजेंट करेंगे, एक्सप्रेस करेंगे कि चैम्बर को बनाने में कितना कंक्रीट का यूज हुआ, कितना डायमीटर का पाइप जीआई पाइप हम लोग यूज कर रहे हैं, कौन सा वायर यहाँ पे कनेक्ट करेंगे, मतलब ओवरऑल सिस्टम को यहाँ पे शो करना है। सो टेबल को केयरफुली रीड करेंगे एंड उसको नोट डाउन कर सकते हैं। pipe earthing का use heavy and high power rating machines को अर्थ करने के लिए किया जाता है, क्योंकि इसका जो मेन इलेक्ट्रोड होता है उसका सरफेस एरिया काफ़ी ज़्यादा होता है, जिसके कारण मोर लीकेज करंट बाईपास होता है। pipe earthing में यूज होने वाला चारकोल एंड साल्ट ग्राउंड के रेजिस्टेंस को लो कर देता है एंड कंडक्टिविटी को इंक्रीज कर देता है, इसलिए इस टाइप के earthing का यूज मोस्ट कॉमनली किया जाता है। pipe earthing का अगर plate earthing से कंपेयर करेंगे तो इसमें मोर लीकेज करंट पास होता है, क्योंकि इसका जो इलेक्ट्रोड का सॉइल के साथ कॉन्टैक्ट एरिया है वो ज़्यादा होता है। इस टाइप के earthing system का मेंटेनेंस करना भी काफ़ी इजी होता है।
Earthing different equipments, machines and circuit को शॉर्ट सर्किट करंट से प्रोटेक्ट करता है। जो earthing रहता है वो शॉर्ट सर्किट करंट को एक इजी पाथ प्रोवाइड करता है to flow in the ground. Earthing different apparatus को high voltage surge and lightning discharge से प्रोटेक्ट करता है। earthing के बेसिक टाइप्स को अगर हम लोग देखें तो दो टाइप का होता है, neutral earthing and equipment earthing. Neutral earthing उसको बोलेंगे जहाँ पे machine का जो न्यूट्रल वायर रहेगा उसको डायरेक्टली ग्राउंड से कनेक्ट करते हैं through the GI conductor. Neutral earthing को सिस्टम earthing भी बोला जाता है। इस टाइप के earthing को वहाँ पे इंस्टॉल करते हैं जहाँ पे सिस्टम का जो वाइंडिंग है वो स्टार में कनेक्ट रहता है, like generator, transformer, motors etcetera. Next है equipment earthing. Equipment earthing का यूज़ electrical equipments को प्रोटेक्ट करने के लिए किया जाता है। इक्विपमेंट्स के नॉन कंडक्टिंग पार्ट जो होता है उसको अर्थ करते हैं, like their metallic frame is connected to the earth by the help of conducting wire. अगर अपरेटस में किसी टाइप का फॉल्ट ऑकर होता है तो शॉर्ट सर्किट करंट अर्थ में फ्लो करेगी by the help of conducting wire and जो सिस्टम है वो डैमेज होने से प्रोटेक्ट हो जाता है। And earthing process different type का होता है, जैसे कि इस वीडियो में हम लोगों ने pipe earthing को देखा और नेक्स्ट वीडियो में हम लोग देखेंगे what is plate earthing. तो इस तरह से कोई भी टॉपिक को अगर आप इजी वे में समझना चाहते हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन को भी प्रेस कर लें ताकि वीडियोज आप तक पहुंच सकें।